Hello friends, welcome to my YouTube channel. Friends, इस वीडियो में हम बात करेंगे सामान्य ज्ञान के अंतर्गत टेन क्वेश्चंस के विषय में, जो कि आपके एग्जाम के स्कोर से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकते हैं। सो फ्रेंड्स, वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और फ्रेंड्स आपको लास्ट में कमेंट करके बताना है कि आपके इन दस क्वेश्चंस में से कितने क्वेश्चन सही निकले। आपको ईमानदारी के साथ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। और इसके साथ यदि आपने पहले के वीडियोस नहीं देखे तो ऊपर आई बटन में और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उन वीडियोज़ के लिंक मिल जाएंगे, आप वहाँ पर जाकर पहले के वीडियो भी देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन भारत के लेक डिस्ट्रिक्ट के रूप में जाना जाता है? यानी कि भारत का लेक डिस्ट्रिक्ट किसे कहा जाता है, आपको ये बताना है। आपके ऑप्शन है नैनीताल, शिमला, सिक्किम, माथेरान। तो इसमें से आपको करेक्ट आंसर बताना है कि भारत में लेक डिस्ट्रिक्ट के रूप में कौन जाना जाता है, आपको करेक्ट आंसर बताना है। तो चलिए देखते हैं। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर फर्स्ट नैनीताल। नैनीताल को भारत का लेक डिस्ट्रिक्ट भी कहा जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? आपके ऑप्शन है जोग कर्नाटक, पापनाशम हिमाचल प्रदेश, धुआंधार मध्य प्रदेश, हुंडरू झारखंड। तो इसमें जो इस साइड में दिए हुए हैं ये सभी जलप्रपात हैं और इस साइड राज्य हैं। तो आपको बताना है कि कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है, यानी कि कौन सा जलप्रपात किस राज्य में नहीं स्थित है। तो आपको करेक्ट आंसर बताना है। चलिए देखते हैं। तो जोग जलप्रपात जो है वो कर्नाटक में स्थित है, धुआंधार ये मध्य प्रदेश में स्थित है, हुंडरू झारखंड में स्थित है। आपका जो सेकंड ऑप्शन है पापनाशम, ये आपका हिमाचल प्रदेश में स्थित नहीं, यानी कि ऑप्शन नंबर सेकंड आपका सही होता है। पापनाशम जो है ये, ये जो जलप्रपात है ये आंध्र प्रदेश में स्थित है, न कि हिमाचल प्रदेश में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तुलबुल परियोजना निम्नलिखित नदी से संबंधित है, यानी कि तुलबुल परियोजना जो है वो किस नदी से संबंधित है? आपके ऑप्शन है व्यास, रावी, झेलम, सतलज। तो इसमें से आपको करेक्ट आंसर बताना है। तो चलिए देखते हैं। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर थर्ड झेलम, यानी कि तुलबुल परियोजना जो है वो झेलम नदी पर स्थित है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में रानी लक्ष्मीबाई परियोजना निर्मित है, किस नदी पर निर्मित है? आपके ऑप्शन है घाघरा नदी पर, बेतवा नदी पर, सोम नदी पर, चंबल नदी पर। तो इसमें से आपको करेक्ट आंसर बताना है कि रानी लक्ष्मीबाई बांध परियोजना किस नदी पर स्थित है। चलिए देखते हैं। तो इसमें आपका ऑप्शन से होता है ऑप्शन नंबर सेकंड बेतवा नदी पर, यानी कि उत्तर प्रदेश में रानी लक्ष्मीबाई बांध परियोजना जो है वो बेतवा नदी पर स्थित है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के उत्तर पश्चिमी भाग में शीतकालीन वर्षा का कारण है, क्या कारण है? स्थानीय झंझावात, लौटता मानसून, पश्चिमी विक्षोभ, पूर्वी विक्षोभ। तो इनसे इनमें से आपको करेक्ट आंसर बताना है कि भारत के उत्तर पश्चिमी भाग में शीतकालीन वर्षा का मुख्य कारण क्या है।
चलिए देखते हैं। तो इसमें आपका ऑप्शन से होता है ऑप्शन नंबर थर्ड, पश्चिमी विक्षोभ। यानी कि भारत के उत्तर पश्चिमी भाग में शीतकालीन वर्षा का मुख्य कारण है पश्चिमी विक्षोभ या वेस्टर्न डिस्टर्बेंस। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय उपमहाद्वीप पर ग्रीष्म ऋतु में उच्च तापमान एवं निम्न दाब हिंद महासागर में वायु का आकर्षण करते हैं, यानी कि वायु को अपनी ओर आकर्षित करते हैं, जिसके कारण प्रभावित होती है। क्या प्रभावित होता है? आपके ऑप्शन है दक्षिण पूर्व मानसून, दक्षिण पश्चिम मानसून, व्यापारिक पवनें या व्यापारिक हवाएं, पश्चिमी हवाएं। तो इसमें से आपको करेक्ट आंसर बताना है कि भारतीय उपमहाद्वीप पर ग्रीष्म ऋतु में उच्च तापमान एवं निम्न दाब हिंद महासागर में वायु को आकर्षित करते हैं, इसके कारण क्या प्रभावित कर, होता है ये आपको बताना है। चलिए देखते हैं। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर सेकंड, दक्षिण पश्चिम मानसून। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय पर्यावरण शोध संस्थान यानी कि नीरी कहाँ स्थित है? आपके ऑप्शन है भोपाल, नागपुर, देहरादून, जोधपुर। तो इसमें से आपको करेक्ट आंसर बताना है कि राष्ट्रीय पर्यावरण शोध संस्थान कहाँ पर स्थित है। चलिए देखते हैं। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर सेकेंड, नागपुर, यानी कि राष्ट्रीय पर्यावरण शोध संस्थान नागपुर में स्थित है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के निम्न राज्यों में से किसमें सागौन का वन पाया जाता है? यानी कि किन राज्य, किस राज्य में सागौन के वन बहुतायत में पाए जाते हैं? आपके ऑप्शन है मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, झारखंड, कर्नाटक। तो इसमें से आपको करेक्ट आंसर बताना है कि किस राज्य में सागौन बहुतायत में पाए जाते हैं। चलिए देखते हैं। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है option number first, Madhya Pradesh. Bharat Bharat में सागौन का जो मुख्य, सागौन के जो मुख्य वन है वो मध्य प्रदेश में पाए जाते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में प्रमुख वनस्पति कौन सी है? आपके ऑप्शन है पतझड़ वन, वर्षा वन, कांटेदार झाड़ियाँ, सवाना। तो इसमें से आपको करेक्ट आंसर बताना है कि भारत में प्रमुख वनस्पति कौन सी है। चलिए देखते हैं। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर फर्स्ट, पतझड़ वन, यानी कि भारत में प्रमुख वनस्पति के अंतर्गत पतझड़ वन आते हैं। ये वन उन क्षेत्रों में पाए जाते हैं जहां वर्षा सत्तर सेंटीमीटर से दो सौ सेंटीमीटर तक की होती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जलोढ़ मिट्टी में जब बालू के कणों और चीका की मात्रा लगभग बराबर होती है तो उसे क्या नाम दिया जाता है? आपके ऑप्शन है रेह, कल्लर, रेगुड़, दोमट। तो इसमें से आपको करेक्ट आंसर बताना है कि जब जलोढ़ मिट्टी में बालू के कण और चीका के कण जो है बराबर मात्रा में होते हैं तो मिट्टी को क्या नाम दिया जाता है। चलिए देखते हैं। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर फोर, दोमट, यानी कि जलोढ़ मिट्टी में जब बालू के कण एवं चीका के कण बराबर मात्रा में हो जाते हैं तो ऐसी मिट्टी को दोमट मिट्टी कहा जाता है।
फ्रेंड्स, ये थे आपके GK से संबंधित टेन क्वेश्चन जो कि आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकते हैं। अब फ्रेंड्स, आपको कमेंट करके बताना है कि आपके इन दस क्वेश्चन में से कितने क्वेश्चन सही निकले। आपको ईमानदारी के साथ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। और इसके साथ ही यदि आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो नेक्स्ट वीडियो एम कुछ के लिए चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें, क्योंकि यहाँ पर ऐसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की वीडियोज़ आपको मिलती रहेंगी। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.